पुछ और जगों की तस्वीरे दर्शकों को दिखाते हैं भारत बंद के दौरान बिहार में हंगामा हुआ है तस्वीरे हम आपको दिखाते हैं नालंदा की पत्राओ की सूचना मिल रही है बंद समर्थक और अस्थानिये लोगों में जड़प हो गई है भारत बंद के दौरान बिहार में हंगामा हुआ है खबर अभी आ रही है नालंदा से नालंदा में आप देख रहे हैं तस्वीरे आपके सामने सडकों पर पत्थर बाजी की घटना भी हुई है नालंदा में पत्थराओ, बंद समर्थक और अस्थानिये लोगों के बीच जड़प की सूचना मिल रही है पूरे इलाके में तनाओ की स्थिती बनी हुई है शशांक किसी खबर पर और ज़्यादा जानकारी आप तक पहुचाएंगे शशांक देखे जो बंद समर्थक हैं और जो अस्थानिये लोग हैं उनके बीच जड़प हुई है लेकिन पुलीस की टीम जो है वहाँ पर पहुच गई है सिती को कंट्रोल करने की कोशिस की जा रही है पूरे बिहार में पुलीस जो है वो अलर्ट मोड में है कहीं पर बरी हिंसक घटना ना हो इसके लिए जो डीजीपी हैं वो खुद मॉनिटर कर रहे हैं पुलीस अधिकारियों को दिसा निर्देश दिया गया है लेकिन इसी बीच जहानाबाद में भी आप सुबद जो है छिटपूट घटना हुई वहीं अब नलंदा में भी देखने को मिल रहा है वहीं आरा की बात करें तो वहाँ पर जो बन समर्थक है वो सड़क पर उतरे सड़क को जाम किया धर्णा परदरसन किया लेकिन कोसिस यही है कि कोई बरी घटना ना हो जो नलंदा में घटना हुई है वहाँ पर पुलिस की टीम पहुच गई है और सांत कराने की कोसिस में लगी हुई है आप चुकी जारखन के सराय की अलाम में मौजूद है तो जरा वहाँ की स्कृती भी बता जीजे चुकी जारखन मुक्ती मोचा का समर्थन है इस बंद को देखिए ये सेस्टी अलक्षन में जो क्रीमी लेयर लागू करने समन्दी सूपरीम कोट का जो फैसला है उसके बिरोद में जो भारत बंद का एलान किया गया है जारखन में कोई बड़ा असर देखने को मिल नहीं रहा है राची, जमसेतपूर, हजारी बाग, खूटी इस सब इलाकों में अभी जेमेम कारकरता सड़क पर उतरे नहीं है लेकिन हाँ द्योगर गिरडी में धर्णा परदर्सन हुआ है और आपको बता दूँ, जेमेम ने समर्थन का एलान किया है पर आपको जो है सगन तलासी अभियान जो है वो चलाया जा रहा है तो पुलीस जो है अलर्ट मोट में है कोशिस यही है कि कोई घटना जो है वो बड़ी घटना नघट जाए ठीक है शचान कि मैं दोवारा भी आपके पास लॉटूँगा एबी पी गंगा खबर आपकी जवाँ आपकी